बिहार में चक्रवातीय तूफान और पोस्ट मानसून का असर अब खत्म होने लगा है। पूर्वी बिहार छोड़कर बाकी जगहों पर बारिश के आसार लगभग खत्म हो गए हैं। मौसम विभाग की माने तो पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण के अलावे सभी जिलों में भारी बारिश की अब संभावना नहीं दिखाई दे रही है। हालांकि एक दो दिनों तक गरज के साथ आकाशीय बिजली गिरने की संभावना जरूर अभी भी बनी हुई है। मौसम विभाग ने मानसून को कमजोर होने की बात भी कही है और जिलों को ग्रीन जोन में बांट दिया है, जिसमें कहीं-कहीं हल्की बारिश का पूर्वानुमान भी लगाया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि एक कम दबाव का क्षेत्र जो पूर्व बिहार और पश्चिमी बंगाल के गंगेय क्षेत्र तथा सिक्किम में था, अब कमजोर पड़ गया है। इससे संबंधित चक्रवातीय परिसंरचन का क्षेत्र पश्चिम बंगाल के गंगेय क्षेत्र और उसके आसपास औसत समुद्र तल से 4.5 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। पटना सहित कई जिलों में दो दिनों से धूप खिली है और मौसम की तल्खी भी देखी गई है। यही वजह रही कि सभी शहरों का पारा सामान्य से ऊपर दर्ज किया गया है। प्रदेश के भागलपुर में सर्वाधिक तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं पटना का अधिकतम तापमान 33.5 डिग्री रहा है। गया का तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। आने वाले 24 घंटों में दक्षिण पश्चिम मानसून देश के पश्चिमोत्तर भाग से लौटना आरंभ हो जाएगा। दूसरी ओर पश्चिम बंगाल के उप हिमालयी क्षेत्र एवं इसके आसपास एक चक्रवाती परिसंरचन का क्षेत्र बना है। इसके प्रभाव से अगले 24 घंटों के दौरान बिहार के पूर्वी भाग के कुछ स्थानों पर एवं शेष बिहार के एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। अक्टूबर माह में हुई बारिश चक्रवातीय असर और पोस्ट मानसून की बारिश की ही बताई जा रही है, जिससे कि राज्य के लगभग 28 जिलों में पाँच दिनों तक मध्यम से भारी बारिश रिकॉर्ड की गई।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।